स्टेलर वीटा आइंडोवन उनिवर्सिटी ओफ टेक्नोलजी के स्टूडिन्स की एक टीम ने दुनिया के पहले मोबाइल होम का एक प्रोटोटाइप बनाने में सफलता हासिल की है जिसमें न केवल एंजिन बलकी अन्या आंतरिक प्रणालियों को भी एनरजी प्रदान करने वाले सोलर पैनल है पैनल सीधे छट पर लगे होते हैं और इनका अधिक तम एरियर 188 स्क्वेर फोट जितना होता है वे स्टेला वीटा को 75 मील प्रती घंटे तक की गती देने और 373 मील की दूरी प्रदान करने की अनुमती देते हैं अंदर एक किचिन, एक बेड, एक सोफा, एक शौवर और एक टॉइलेट मौजूद है सूपर फ्लागशिप इस कैमपर से यूजर को सिविलाइजेशन से दूर रहते हुए घर जैसा महसूस कराने के लिए डेविलिपर्ज न केवल कमपॉर्ट पर बलकी यूसफुल कपासिटी पर भी ध्यान केंडरित करते हैं स्टोरिज के लिए 35 क्यूबिक फीट जगह और फ्लागशिप अल्टी का उप्योग किया जाता है ग्याजट कॉम्पोजाइट माटीरियल से बना है जिसमें कोई मेटल या वूड के तत्वर नहीं है एक एलेक्ट्रिक एलेवेटर छट को केवल 10 सेकंड में एलेवेट करता है जिससे आपको कई बैड्स में सीधे खड़े होने के लिए परियाप्त हैडरूम मिलता है कीमत 47,500 डॉलर से शुरू होती है अमेरिकी कमपनी पॉली ड्रॉप्स द्वारा कुछ हफते पहले एक अन्यूज्वल अपेरंस वाला ट्रेलर होम प्रेजन्ट किया गया था P17X एक्स्प्लोर को ओनर के लिए रिस्ट्रिक्शन से अवॉइड करने के लिए डिजाइन किया गया था ताकि हाश ओफ रोड इलाके में आसानी से ट्रेवल की जा सके वहन में 29 इंच के टायर और 15 इंच का ग्राउंड क्लियरिंस है अंदर कॉम्पैक्टनेस के बावजूद दो लोगों और एक पालतु जानवर के लिए जगह है उनके पास एक बैड, हीटर के साथ एक एर कंडिशनर, ब्लुटूट स्पीकर और 1.6 क्यूबक फूट फ्रिज के साथ एक किचिन मौजूद है इसके साथ ही एक फ्रीजर, एक सिंक और एक कुक्टॉप भी मौजूद है इसमें बिल्ट इन वाइलेस चार्जर, शौवर और सोलर पैनल भी है P17X Explorer की शुरुवाती कीमत 35,000 डॉलर है